Aloevera. Aloevera को आजकल एक ब्यूटी प्रोडक्ट के तौर पर भी ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। कई लोग aloevera को अपनी स्किन और बालों को हेल्दी बनाए रखने के लिए यूज़ करते हैं। aloevera की डिमांड आज इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि aloevera से बने प्रोडक्ट्स को आज बहुत सारे सैलून्स और ब्यूटी पार्लर में देखा जा सकता है और इन प्रोडक्ट्स के यूज़ से आपकी स्किन और बालों को निखारा जा सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि aloevera का काम सिर्फ आपकी स्किन और बालों को ही हेल्दी बनाए रखना है। अगर आप aloevera का सेवन करते हैं तो इसके सेवन से शरीर की कई सारी परेशानियों को भी दूर किया जा सकता है। तो चलिए आज के वीडियो में हम aloevera के शरीर में होने वाले फायदों के बारे में बात करेंगे और साथ ही aloevera kidney patients के लिए कैसा रहने वाला है इस बात की भी चर्चा करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल stop kidney dialysis को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को भी आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर बात aloevera से शरीर में होने वाले फायदों की की जाए तो aloevera आपके लिए एक fat burner का काम कर सकता है, क्योंकि इसमें मौजूद fibre और vitamins आपके वेट को कम करने के लिए अच्छे माने जाते हैं। अगर आप aloevera का सेवन करते हैं तो इसके सेवन से आप अपने शरीर में आई स्वेलिंग की समस्या को भी ठीक कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण आपके शरीर में आई सूजन की परेशानी को कम कर सकता है। इसके अलावा अगर आप अपने लिवर को डिटॉक्सिफाई करना चाहते हैं तो aloevera जूस आपके लिए भी फायदेमंद साबित हो सकता है। aloevera में हाइड्रेटिंग और फाइटोन्यूट्रिएंट्स जैसे गुण पाए जाते हैं जो लिवर में जमा गंदगी को साफ करके उसे हेल्दी बनाए रखने में आपकी मदद कर सकते हैं। आपको बता दें कि aloe vera fibre, vitamins, calcium, magnesium, selenium, iron और मैंगनीज का एक अच्छा सोर्स होता है, जो आंखों में होने वाली समस्या से लेकर गठिया रोग, डायबिटीज की परेशानी और यहाँ तक कि हार्ट से जुड़ी बीमारी के लिए भी अच्छा माना जाता है। अब अगर बात किडनी मरीजों के लिए aloevera के सेवन की करें तो किडनी मरीजों को aloevera का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें मौजूद मिनरल्स आपकी डैमेज किडनी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। और अगर आपकी किडनी हेल्दी है तो aloevera के जूस को आप कभी-कभार ले सकते हैं। इसमें मौजूद एंटी माइक्रोबियल गुण आपको kidney failure जैसी समस्या से बचाने का काम कर सकता है। तो अगर आप किडनी की समस्या से जूझ रहे हैं तो aloevera के जूस को न लें। और अगर आप किडनी रोग में aloevera के जूस का सेवन करना ही चाहते हैं तो इसके सेवन से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।